सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कर्नाटक विधानसभा चुनावों की तैयारियों को लेकर, किस तरह से कांग्रेस हो चाहे BJP हो, उस खेमे में तैयारियां यहां चल रही हैं। सबसे पहले अगर कांग्रेस की बात करें तो यहां पर उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट तैयार करने के लिए आज दिल्ली में कांग्रेस की एक बैठक हो रही है। इस बैठक में पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और प्रदेश अध्यक्ष डीके शिवकुमार भी शामिल हो रहे हैं। हालांकि इस बैठक से पहले कर्नाटक कांग्रेस की अंदरूनी कलह खुलकर सामने आई। सिद्धारमैया ने साफ किया है कि वही मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं। एनडीटीवी से बातचीत में सिद्धारमैया ने माना कि उनके साथ डीके शिवकुमार भी मुख्यमंत्री पद की रेस में हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने ये दावा भी किया कि अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो पार्टी आलाकमान मुख्यमंत्री के चुनाव में कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा और विधायक दल अपनी मर्जी से नेता का चुनाव करेगा।
See, I am, a, I am also an aspirant for the Chief Minister post.
You've said this. Yes. Yes.
Mr. D.K. Shivakumar is also an aspirant for the Chief Minister's post.
Yes.
In democracy, these things are happening, do happening. Nothing wrong in that. Ultimately, the newly elected MLAs, they have to elect
Okay. So the majority comes.
legislature, leader of the legislature party. Mm. And ultimately, High Command has to take a decision. So that is the democratic procedure. That question does not, High Command will not take a decision on its own.
Okay.
Go by the opinion of the newly elected MLA.
और बेंगलुरु में हमारे सहयोगी Nehal Kidwai हमारे साथ जुड़ गए हैं। नेहाल, यहाँ पर आपने सिद्धारमैया को सुना, इस वक्त कर्नाटक कांग्रेस के भीतर क्या कुछ चल रहा है? क्योंकि एक तस्वीर वो भी आई थी जो भारत जोड़ो यात्रा के दौरान जब राहुल गांधी के साथ डीके शिवकुमार और सिद्धारमैया दोनों के कंधों पर उन्होंने हाथ रखा हुआ था, क्या वो तनातनी जो एक वक्त में हुआ करती थी, बताया जा रहा है भारत जोड़ो यात्रा के दौरान नहीं थी, वो तनातनी अब भी कायम है?
देखिए, भारत जोड़ो यात्रा जब कर्नाटक में थी उससे पहले इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि सिद्धारमैया और डीके शिवकुमार एक दूसरे के खिलाफ मुख्यमंत्री पद की दावेदारी को लेकर बयानबाजी करते थे, गुटबाजी यहाँ पे चल रही थी।
हम्म।
लेकिन जब भारत जोड़ो यात्रा यहाँ पर आई, उसके बाद राहुल गांधी ने दोनों से बात की, कई सारी बैठकें हुई जहाँ तक हमें बताया गया, और सुरजेवाला जो कि प्रभारी हैं कर्नाटक के, उन्होंने भी दोनों से बात की और उसके बाद से कोई भी बयान सिद्धारमैया या डीके शिवकुमार की तरफ से मुख्यमंत्री की दावेदारी को लेकर के नहीं आया है।
हम्म।
दोनों के खेमे से भी जो बयानबाजी होती थी वो भी पूरी तरह से बंद हो गई है। तो ये आप कह सकते हैं कि जब यहाँ पर भारत जोड़ो यात्रा चल रही थी उस वक्त ये जो गुटबाजी थी, इसकी जो कहीं कहीं पे हमें बातें सुनने को मिलती थी वो वो सब खत्म हो गया था।
हम्म।
और अब भी यहाँ पे इस तरह की बातें कम से कम पिछले दो तीन महीनों से सुनने को नहीं मिली है। सिद्धारमैया का जो इंटरव्यू हम दिखा रहे हैं उसमें भी सिद्धारमैया ने साफ कर दिया है कि हर कोई मुख्यमंत्री पद का जो भी राजनीति में है वो दावेदार हो सकता है और होना भी चाहिए, बिल्कुल नेचुरल इंस्टिंक्ट है।
हम्म।
लेकिन जो लेजिस्लेचर चुन करके आते हैं वो ये तय करेंगे कि कौन उनका नेता होगा और फिर जो पार्टी आला कमान है उस पर अपनी मुहर लगाएंगे।
हम्म।
तो ये जो एक यहाँ पर जो स्थिति थी दो तीन महीने पहले वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। अभी मैं देख रहा हूँ यहाँ पर कि कांग्रेस के जो नेता हैं, चाहे डीके शिव कुमार हो या फिर सिद्धारमैया हो या दूसरे वरिष्ठ नेता हो, वो सब यहाँ पे पार्टी के कैंडिडेट को चुनने में लगे हैं।
हम्म।
क्योंकि देखिए पाँच पिछले तीन सालों से पार्टी सत्ता में नहीं है और दो साल पहले जब सत्ता में थी तो वो सा, साझा सत्ता में थी।
हम्म। हम्म।
तो अगर गड़बड़ होती है तो कांग्रेस को लगता है कि फिर वो पाँच साल पिछड़ जाएंगे, इसलिए सारा फोकस अभी कैंडिडेट को चुनने में लगा हुआ है। और आज देखिए दूसरे सीट के लिए, दूसरे लिस्ट के लिए माफ़ कीजिएगा, जिस तरह से दिल्ली में बैठक हो रही है ये बहुत ही चुनौती भरा काम है। एक सौ चौबीस सीट, एक सौ चौबीस उम्मीदवारों की जो लिस्ट इन्होंने जारी की है उसमें वो लोग हैं जो जीत करके आए थे या और दूसरे वो लोग थे जो बहुत कम मार्जिन से जीते थे।
जी।
अब जो बची हुई एक सौ सीटें हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसमें थोड़ी भी गड़बड़ हुई तो जिन लोगों को टिकट नहीं मिलेगा वो दूसरी पार्टियों में जाएंगे और दूसरे पार्टी के लोग भी वेट कर रहे हैं कि अगर उन्हें सीट नहीं मिली तो वो कांग्रेस में आएंगे।
हम्म।
इसलिए आज जो सीट का वहाँ पर जो बातचीत चल रही है, अभी एक सौ सीटों पर कांग्रेस को अपने उम्मीदवार का नाम तय करना है। उम्मीद की जा रही है कि शायद पचास या साठ उम्मीदवारों का लिस्ट ही, ये उम्मीदवारों की लिस्ट ही आज जारी होगी इस दूसरे लिस्ट में, और अभी भी तीस चालीस उम्मीदवारों की लिस्ट अभी रह जाएगी। हो सकता है तीसरी लिस्ट भी आए, लेकिन अब जब बैठक होगा, जब उसमें फैसला होगा, तब देखना है कि क्या होता है।
जी।
BJP ने अब तक अपनी लिस्ट जारी नहीं की।